हेलो बच्चों, I hope you all are good. तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, जो कि है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वन मार्कर और टू मार्कर टाइप में। तो थोड़ा सा ध्यान से देखिए और सॉल्व आउट करने की कोशिश कीजिए। पिछले क्वेश्चंस ऑलरेडी हमने डन किए अपने पिछले वीडियोस, जाएँ देखें। कह रहा है कि A and B are symmetric matrices, okay symmetric है तो भाई सबसे पहला काम जो क्वेश्चन कह रहा है, ए और बी क्या है, सिमेट्रिक। तो क्वेश्चन के हिसाब से चलो, सिमेट्रिक है मतलब ए डैश जो होगा ए के इक्वल, यानी उसका ट्रांसपोज उसके इक्वल और बी ट्रांसपोज बी के इक्वल। जो क्वेश्चन कह रहा है वो हमने लिख लिया, because A and B are symmetric. I hope no doubt, no doubt. Okay चलते हैं आगे। अब कह रहा है कि प्रूव करो A B minus B A skew symmetric है भाई, तो A B minus B A skew symmetric, यानी कि ये स्क्यू सिमेट्रिक है तो भाई पहले हमें करना पड़ेगा क्या, उसका ट्रांसपोज। तो करते हैं ट्रांसपोज, तो क्या हो जाएगा, ए बी का ट्रांसपोज बता रखा है आपको, माइनस बी ए का ट्रांसपोज कैसे होता है ये बेसिक में हमने जब ट्रांसपोज करते हैं बच्चे तो you better no कि हमेशा जब ए बी है तो पहले बी का ट्रांसपोज देन ए का transpose, minus A transpose B transpose. अब क्वेश्चन देखो, बी ट्रांसपोज बी के इक्वल है, ए ट्रांसपोज ए के इक्वल है, गिवन है, माइनस ए ट्रांसपोज फिर से ए के इक्वल, बी ट्रांसपोज बी के इक्वल, कहाँ से आया, तो गिवन था। यहाँ से देखो भाई ए बी माइनस बी है ना, तो ऐसा बनाना पड़ेगा, कॉमन ले लो माइनस, तो माइनस वाला प्लस, प्लस वाला माइनस, और देखो ये किसके है, A B minus B A का ट्रांसपोज के इक्वल। कोई भी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज अगर करेंगे और वो उसके माइनस के इक्वल आता है, नेगेटिव के इक्वल आता है, तो हम उसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं, स्क्यू सिमेट्रिक। समझ आ गया, स्क्यू सिमेट्रिक प्रूव हो गया ना। अगर कोई भी, जैसे सपोज एक मैट्रिक्स पी है, इसका ट्रांसपोज किया और ये आ गया माइनस पी के इक्वल, तो ये हो जाएगा स्क्यू सिमेट्रिक। क्वेश्चन नंबर खत्म। ये पूरा पी था मान लो, पी का ट्रांसपोज किया तो माइनस पी। ऐसा एक और एक्सरसाइज में क्वेश्चन था पीछे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। कह रहे कि so that matrix B dash A B जो है वो कैसा है, सिमेट्रिक या फिर स्क्यू सिमेट्रिक। ओके, क्या है, सिमेट्रिक भी है और स्क्यू सिमेट्रिक भी है, ये दोनों ही है। किस केस में, अगर ए सिमेट्रिक है तो ये हो जाएगा सिमेट्रिक, अगर ए स्क्यू सिमेट्रिक है तो ये पूरा का पूरा स्क्यू सिमेट्रिक। क्वेश्चन समझ आया? तो पहला केस लेते हैं, दो केस है इसमें कि if A is symmetric, ओके, ए अगर क्या है सिमेट्रिक है तब हम प्रूव करते हैं। मीन्स ए डैश जो है ए के इक्वल बोला ना उसने, इज अ सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक, कब, according as A is symmetric. A symmetric तो ये पूरा का पूरा सिमेट्रिक। तो चलो, तो भाई प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे, बी डैश ए बी का कर देंगे हम ट्रांसपोज। और आपको एक चीज़ बेटर पता है कि भाई कैसे कैसे करते हैं ट्रांसपोज। तो एक बार होगा ये पूरा, देखो ए बी एक साथ है ना, तो ए बी का ट्रांसपोज और एक बार बी का ट्रांसपोज थोड़ा डिफरेंट किया, या फिर ऐसे भी कर सकते हो बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज और कुछ ऐसे, बी का ट्रांसपोज पीछे से हमेशा होता है ट्रांसपोज, फिर ए ट्रांसपोज और इसका तो दोबारा ट्रांसपोज था ही ना, बी ये तो ट्रांसपोज है और ये वाला ट्रांसपोज, और ट्रांसपोज का ट्रांसपोज खत्म हो जाता है, पता है आपको। और देखो ट्रांसपोज का जब ट्रांसपोज करते हैं तो वो होता है बी के equal. Okay, A transpose question में गिवन है ए के इक्वल, ओके, और बी ऐसे का ऐसा। आई होप क्लियर है या नहीं है क्लियर? क्लियर है ना। और अगर ऐसा आ गया, क्यों हुआ ऐसा, क्योंकि ए ट्रांसपोज ए के इक्वल है और ये आ गया तो क्वेश्चन प्रूव हो गया ना। यही तो कह रहा है बच्चे कि भाई देखो इसका ट्रांसपोज हमें नहीं बता रखा है कि तीन नंबर हो, जैसे ए बी सी, इसका करेंगे ट्रांसपोज तो होगा C transpose B transpose A transpose पीछे से। तो देखो इसका करेंगे तो बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज और इसका दोबारा ट्रांसपोज का ट्रांसपोज तो खत्म हो गया, तो आ गया इसके इक्वल। ओके, और ये इसी के इक्वल आया, therefore B dash A B is symmetric. क्या है, सिमेट्रिक। अब दूसरा केस लेते हैं बच्चे हम। दूसरा केस है जब क्या है कि if A is skew symmetric, A is skew symmetric, ठीक है, इस केस में अगर स्क्यू सिमेट्रिक है तो ए डैश जो है माइनस ऑफ ए के इक्वल होगा, ये भी आपको बहुत अच्छे से पता है, A dash is equal to minus of A. और बी डैश ए बी का हमें प्रूव करना है, कर देते हैं इसका ट्रांसपोज। क्या होगा देखो, बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज और बी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज। भाई बी ट्रांसपोज तो क्या रह गया, यही ए ट्रांसपोज माइनस ए के इक्वल गिवन है, किसी भी चीज़ का ट्रांसपोज का ट्रांसपोज खत्म हो जाता है, तो बी ट्रांसपोज ये गिवन था भाई, और माइनस ए पहले लिख दिया। देखो अब देखो भाई माइनस पहले लिख देना, बीच में मत लगा देना माइनस, वरना कुछ ऐसा हो जाएगा और हो जाएगा गलत। ओके, हमेशा माइनस स्टार्टिंग में क्योंकि मल्टीप्लाई में है सब। तो देखो भाई इसका ट्रांसपोज किया तो देखो आ गया, इसका किया तो भाई पता चल गया कैसे, ए ट्रांसपोज और बी ट्रांसपोज दोबारा से ट्रांसपोज तो खत्म, और ये नेगेटिव के इक्वल आया, देखो नेगेटिव के इक्वल, और नेगेटिव के इक्वल आता है तो हम कह देते हैं किसी का ट्रांसपोज नेगेटिव के इक्वल है तो भाई वो होता है इज स्क्यू सिमेट्रिक। खत्म, क्वेश्चन खत्म। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 4 और 5 कंप्लीट। और आपको चाहिए क्लास ट्वेल्थ की कंप्लीट मैथ्स सीरीज तो आप कांटेक्ट करें हमसे इस नंबर पे। मैं अभिनीत सर इस नंबर पे आपको मिलूंगा। व्हाट्सएप कॉल कुछ भी कर सकते हो आप अपनी चॉइस के हिसाब से। हाँ जी, बट ध्यान रहे अगर आपको चाहिए कंप्लीट तो आप एक बात और याद रखें, रियल कंसेप्ट ऐप डाउनलोड करें अपने प्ले स्टोर से। उस ऐप में आपको मिलेगी पूरी की पूरी लाइव सीरीज़, हम लाइव क्लास देते हैं, लाइव क्लास मिलेंगी आपको, अ, साथ ही मिलेगी recorded videos, assignment, test, everything is on this app. और डाउनलोड करके इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करें और फिर आपको मैं दूंगा batch code, then you have to join this. उससे पहले आप ज्वाइन नहीं कर सकते, सिर्फ डाउनलोड करने के बाद आपको कुछ नहीं मिलेगा जब तक कि मैं यहाँ से आपको बैच कोड ना दूँ। तो दैट्स वाई डाउनलोड करें, लाइव क्लास लें और recorded videos, everything. Thank you so much for watching this.